बिहार के Purnia जिले में पति पत्नी के बीच सड़क पर हाई वोल्टेज ड्रामे का एक वीडियो सोशल मीडिया पर इन दिनों जमकर वायरल हो रहा है। दरअसल एग्जाम देने की बात कहकर एक पत्नी बॉयफ्रेंड के साथ बाइक पे घूमने के लिए निकल गई, जिसके बाद पति ने पत्नी को प्रेमी संग बाइक पर घूमते हुए पकड़ लिया। उसने पहले पत्नी का मास्क उतारा, फिर बीच सड़क पर ही उसे एक थप्पड़ जड़ दिया, जिसके बाद सड़क पर ही पति पत्नी का हाई वोल्टेज ड्रामा शुरू हो गया। बता दें कि वीडियो पति ने ही अपने कैमरे से शूट किया था, जिसको उसने बाद में सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिया। वहीं अब इस मामले में पत्नी आशा चौहान ने भी सोशल मीडिया पर अपना एक वीडियो डाला है, जिसमें उन्होंने अपने पति रितेश चौहान पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने बताया कि वह अपने एक रिश्तेदार के साथ बाइक पर आ रही थी, तभी उनके पति रितेश चौहान ने पीछे से एक वीडियो बना लिया।
इन्होंने मुझे बहुत प्रताड़ित किया है, बहुत टॉर्चर किया है दहेज को लेकर कि मुझे तीस लाख ला के दो, मेरा फैमिली, तुम्हारा फैमिली में लेवल कुछ भी नहीं है। जैसे कि तुम लोग ऐसी कास्ट से हो, छोटे कास्ट से हो, कास्ट को लेकर बहुत मारपीट, दारू पीना, डेली दारू पीते हैं, गांजा पीते हैं, झगड़ा करते हैं पैसा वैसा को लेकर। जब भी आते हैं कहते हैं मुझको पैसा देने के लिए, मैं कहाँ से दूंगी।
इसके साथ ही पत्नी आशा चौहान ने कहा कि उनका पति कभी भी उनकी हत्या कर इसे खुदकुशी का रूप दे सकता है, इसलिए उसने सोशल मीडिया पर इंसाफ की मांग की है। बता दें कि वीडियो में पति रितेश चौहान ने आरोप लगाया था कि उनकी पत्नी आशा चौहान परीक्षा देने के बहाने घर से निकली थी और अपने बॉयफ्रेंड के साथ बाइक पर घूम रही थी। हालांकि वो वीडियो में यह भी कहते दिख रहे हैं कि उसे अपनी पत्नी पर पहले से ही शक था और आज उसे उसने रंगे हाथों पकड़ लिया है। हालांकि इस दौरान वीडियो में आशा की बहन और भाई के साथ कथित बॉयफ्रेंड भी दिख रहे हैं। वहीं पति पत्नी के बीच जमकर हुए इस हाई वोल्टेज ड्रामे का वीडियो अब सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है।